नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to this most comprehensive and to the point lecture series on this year's economic survey. हम हमारी इस लेक्चर सीरीज में आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट लेक्चर जिसको डिस्कस करने जा रहे हैं, it's about the Ayushman Bharat Jan Arogya Yojana और इससे जुड़े हुए हेल्थ आउटकम्स पे। मैं सबसे पहले आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं what we will going to understand in this particular chapter. सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे इस फ्लैगशिप स्कीम जिसके थ्रू हम बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिलीज को हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज देने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें हमने 10 करोड़ फैमिलीज और 50 करोड़ लोगों को इसके अंदर इंश्योर किया है। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे जो आयुष्मान भारत स्कीम हम लोगों ने लॉन्च की, इसमें हमने सेकेंडरी और tertiary health care services provide की हैं। अब यहाँ पे secondary, tertiary health care services, Ayushman Bharat scheme, इनको हम पहले भी देख चुके हैं, मगर जो इस लेक्चर को पहली बार देख रहे हैं उनके लिए मैं बहुत जल्दी से शॉर्ट में बता दूं कि सेकेंडरी हेल्थ केयर सर्विसेज वो होती हैं या प्राइमरी से शुरू करें। जैसे कि आप डिस्पेंसरी में पहली बार विजिट करते हैं डॉक्टर को, तो वो आपका प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विस कहलाएगी। अगर वो डॉक्टर आपको हॉस्पिटल के लिए रिकमेंड करते हैं और अगर आपको हॉस्पिटलाइज्ड होना पड़ता है तो वो सेकेंडरी हेल्थ केयर सर्विस कहलाएगी। और वहां पे अगर आपकी कोई मेजर सर्जरी, मेजर ऑपरेशन होता है तो it will be called as tertiary health care service. तो यहाँ पे आयुष्मान भारत में सिर्फ सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ केयर सर्विसेज हम प्रोवाइड कर रहे हैं या इसी के अगेंस्ट हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज हम प्रोवाइड कर रहे हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पे हेल्थ कितनी इंपॉर्टेंट होती है इस चैप्टर में हमको ये जानने को मिलेगा। हम यहाँ पे देखेंगे कि इस आयुष्मान भारत की Jan Arogya Yojana को जिस जिस स्टेट ने इंप्लीमेंट करा उनके यहाँ हेल्थ आउटकम्स हर पैरामीटर में बहुत ज़्यादा अच्छे आए हैं कंपैरेटिव टू वो स्टेट्स जिन्होंने इस योजना को इंप्लीमेंट अपनी स्टेट में नहीं किया। जहां पे हम पर्टिकुलरली एक स्टेट का एग्जांपल देखेंगे जो हमें Economic Survey बताना चाह रहा है, that is about the West Bengal. इसको हम इसकी नेबरिंग स्टेट से कंपेयर करेंगे, जैसे बिहार, जैसे असम, और देखेंगे कि सेम डेमोग्राफी होने के बाद, सेम सोशल कंडीशंस होने के बाद भी उन स्टेट जिसने आयुष्मान भारत Jan Arogya Yojana को इंप्लीमेंट किया उनके हेल्थ आउटकम्स ज़्यादा अच्छे आए। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे बात करने की कोशिश करेंगे और भी इससे जुड़े हुए बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं मार्टिन लूथर किंग जूनियर के इस कोट से। Of all the forms of inequality, inequality के हर फॉर्म्स में से अगर हेल्थ केयर में इनजस्टिस किया जाए, इनजस्टिस इन हेल्थ केयर, तो ये सबसे शॉकिंग और मोस्ट इनह्यूमन एक्ट कहलाएगा। It is the most shocking and most inhuman.
इसी पे हम आगे बढ़ते हुए, जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग कुछ स्टेट्स को कंपेयर करने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पे इस मेथड को बोला जाता है डिफरेंस इन डिफरेंस मेथड, जिसमें आप बेसिकली ये समझ सकते हो, ये पिछली बार भी Economic Survey ने हेल्थ के लिए ही यूज किया था, जिसमें ये एक तरीके का एक्सपेरिमेंट होता है। जैसे मान लीजिए कि हमें एक दवाई का रिएक्शन देखना है या अफेक्ट देखना है कि क्या हो रहा है, तो हम इसके लिए दो ग्रुप बनाते हैं, एक वो ग्रुप जिसको हम मेडिसिन नहीं लगाते हैं और एक वो ग्रुप जिसको हम मेडिसिन लगाते हैं। और इस बिहाफ पे जब हम दोनों ग्रुप्स को कंपेयर करते हैं तो इसको डिफरेंस इन डिफरेंस मेथड कहा जाता है। आप आसान भाषा में ऐसा समझ सकते हैं। अब जैसा मैंने आपको बताया था, बिहार, सिक्किम, असम, वेस्ट बंगाल, इनको हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे हम क्या हेल्थ आउटकम देखेंगे ये मैं आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट में ही बता देता हूं। तो यहां पे हमको देखने को आएगा कि हेल्थ इंश्योरेंस कवर देने के बाद में जो इस स्कीम से लाभान्वित होकर इंश्योरेंस के अंडर आ गए, उनका जो प्रपोर्शन है वो 54% से बढ़ गया। मैं उम्मीद करता हूं आप 54% देख पा रहे हो, जिन्होंने इस प्रधानमंत्री Ayushman Bharat Jan Arogya Yojana को इंप्लीमेंट किया। मगर उन स्टेट्स ने जिसने इसको इंप्लीमेंट नहीं किया वहां पे 10% का फॉल, मतलब कि गिरावट देखने को मिली जो लोग इंश्योरेंस कवर के अंडर आ रहे थे। इसी तर्ज पे अगर हम बात करें एक बहुत ही आम से पैरामीटर मगर बहुत ही खास parameter, that is infant mortality rate, बच्चा मृत्यु दर। यहां पे उन स्टेट्स ने जिसने पीएमजेवाई को इंप्लीमेंट किया वहां पे 12% का डिक्लाइनेशन देखने को मिला इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट में। वहीं अगर हम उन स्टेट्स की बात करें, सॉरी, जिन्होंने नहीं अडॉप्ट किया, डिड नॉट अडॉप्ट, वहां पे 12%, मगर जिन्होंने अडॉप्ट कर लिया वहां पे हमको 20% की गिरावट देखने को मिली, मतलब 8% का डिफरेंस था और वो स्टेट एडवांटेजेस पोजीशन में रही जिन्होंने इसको इंप्लीमेंट कर लिया था। इसी तर्ज पे यहाँ पे अगर अंडर 5 मॉर्टेलिटी रेट की हम बात करें तो जिन्होंने अडॉप्ट नहीं किया इस योजना को वहां पे सिर्फ 14% फॉल देखने को मिला, मगर जिन्होंने अडॉप्ट कर लिया वहां पे 19% इसमें फॉल या रिडक्शन देखने को मिला। इसी के साथ यहाँ पे जो कॉन्जिक्यूटिव किड्स होते हैं, मतलब एक के बाद दूसरा, उसमें जो स्पेसिंग होनी चाहिए वो हमारे यहाँ पे नहीं होती है due to awareness, due to other factors. मगर पीएमजेवाई के बाद में यहाँ पे जिन स्टेट्स ने इसको अडॉप्ट किया वहां पे 31% का फॉल देखने को मिला, मगर जिसने नहीं किया वहां पे सिर्फ 15% का फॉल या डिक्लाइन देखने को मिला। तो ये कुछ इंट्रोडक्टरी पार्ट में ही हमने इसका रिजल्ट भी देखा कि आने वाले पिक्टोरियल ग्राफ्स या ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस के थ्रू ये चैप्टर हमको क्या बताने की कोशिश कर रहा है। Basically this chapter is trying to make us understand the importance of this particular scheme. और क्योंकि यहाँ पे कुछ states due to certain political factors हम सब जानते हैं जिन्होंने इस स्कीम को इंप्लीमेंट नहीं किया है, तो ये आपको ये बताएगा चैप्टर कि किस तरीके से जो पब्लिक गुड होता है वो वल्नरेबल सेक्शंस के लिए सोसाइटी में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब ये पब्लिक गुड क्या होते हैं यहां से आपको ये भी पता होना चाहिए। जैसे अगर दोस्तों यहाँ पे हम बहुत ही आसान सा एग्जांपल लें एक स्ट्रीट लाइट का, राइट। ये स्ट्रीट लाइट जो है ये एक पब्लिक गुड है। पब्लिक गुड बेसिकली क्या चीज होती है कि अगर एक पब्लिक गुड का आप कंजम्पशन कर रहे हो तो उस कंजम्पशन के कारण किसी भी दूसरे व्यक्ति के कंजम्पशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो consumption does not affect consumption of other person. अब यहाँ पे जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे कि कुछ गवर्नमेंट्स जो हैं हमारे यहाँ पे वो इस स्कीम को उसके बाद भी लॉन्च नहीं कर रही है, तो आपको जानना पड़ेगा कि समस्या कहाँ आ रही है। तो इसको इन्होंने एक मेटाफर के तरह यूज किया है कि government may suffer from the horizon problem in a democracy, जहां पे जिस जो पब्लिक गुड्स के बेनिफिट्स हैं वो उनको जब तक नहीं दिखते जब तक उनकी इलेक्टोरल साइकिल्स ना आ जाए, राइट। तो यहाँ पे इसी कारण से लिखा है benefit of public goods reach the electorate may be longer than the electoral cycles, की जब इलेक्शंस आते हैं जब ही इलेक्टोरेट्स को उसका फायदा मिलता है। और इस एग्जाम्पल के थ्रू जहां पे हमने यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज देने की कोशिश की है, ये एक इसका उदाहरण दिया है इन्होंने कि 2018 तक यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज जो है वो लोगों के लिए एक ड्रीम जैसा था, मगर इस सरकार ने 50 करोड़ इंडिविजुअल्स या 10 करोड़ वल्नरेबल फैमिलीज को इंश्योरेंस कवरेज दिया, जो कि हमारी उस बॉटम मोस्ट पॉपुलेशन में आता है and it contains the proportion 40% of that vulnerable section. अब अगला सवाल जो आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा कि इसके जो बेनिफिशरीज हैं उस बेनिफिशरीज को कैसे फाइंड आउट किया जा रहा है, जिसका जवाब है SECC data of 2011, जिसका फुल फॉर्म है सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस। हालांकि मैं आपको बता दूं कि सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस का जो डाटा है it was not released yet for the rural area, but then too यही वो रिपोर्ट है या सेंसस है जिससे बेनिफिशरीज को फाइंड आउट किया जा रहा है। यहाँ पे 5 lakh rupees per family per year on a family floater basis दिया जाएगा, जिसमें सेकेंडरी और टर्शरी हॉस्पिटलाइजेशन इंक्लूड है। यहाँ पे किसी भी तरीके की कोई कैप नहीं लगाई गई है ऑन एज, ऑन जेंडर या फिर ऑन साइज ऑफ फैमिली। मतलब अगर 5 जने की फैमिली से ज़्यादा बड़ी फैमिली है, 8 9, तो भी कोई इसमें रोक टोक नहीं है। इसी के साथ साथ ये जो स्कीम है ये पोर्टेबल है अक्रॉस द कंट्री, मतलब आप इसको कहीं भी जाके अवेल कर सकते हो। इसी के साथ साथ यहाँ पे प्री हॉस्पिटलाइजेशन 3 दिन के पहले 3 दिन का प्री हॉस्पिटलाइजेशन और 15 दिन का पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन एक्सपेंसेस जो होते हैं वो भी इंक्लूडेड है। ये कुछ फैक्चुअल पॉइंट्स हैं, क्योंकि आयुष्मान भारत फ्लैगशिप स्कीम है तो आपको ये बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि इसके क्या-क्या फीचर्स हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको प्रारंभ के बारे में कुछ बताना चाहता हूं। जैसे कि ये जो इनिशिएटिव लाया गया है एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव इनिशिएटिव है, जहां पे जैसा कि आप देख भी पा रहे हो आपके सामने बेसिक, कोर और एडवांस लिखा हुआ है, जहां पे बेसिक में आपको दिख रहा होगा कि जितनी भी बेसिक नॉलेज आपको UPSC सिविल सर्विसेज क्लियर करने के लिए होनी चाहिए वो सब एनसीईआरटीज को कवर करके through our video lessons, book wise test series और आंसर राइटिंग की क्लासेस के थ्रू हम कवर करने की कोशिश करेंगे, ताकि आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स यहां से पूरे क्लियर हो जाएं, आप आंसर राइटिंग कर पाओ और बुक वाइज टेस्ट सीरीज के थ्रू आप अपने आप को इवेल्युएट कर पाओ। Then we will move ahead to the core, जहां पे हम जो हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमी, इनको 500 plus hours of video lessons के थ्रू कवर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे आपको स्पेशल मेंटरशिप दी जाएगी by the individual educator on particular subject, और बिल्कुल इसी तरीके से एडवांस लेवल पे जाके हम ऐसे writing classes, weekly test conduct करके आपका इवेल्युएशन, इस तरीके की चीजों से एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान आप लोगों के लिए लेके आए हैं। एंड ऑफ कोर्स जो डेडिकेटेड मेंटरशिप होती है फॉर द इंटरव्यू वो भी हम कंडक्ट करवा रहे हैं। तो इस तरीके से आप पूरी तरीके से प्रिपरेशन हमारे साथ मिलकर कर सकते हैं। And this is our 1 year complete comprehensive UPSC preparation program. तो आप में से जो भी इसको ज्वाइन करना चाहते हैं वो video dot only I S dot in पे जाके इस चीज को कवर कर सकते हैं। And for any more information you can ask below in the comment box. तो यहाँ पे हम प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का स्टेटस और प्रोग्रेस देख लेते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे को यूज किया गया है इस रिपोर्ट में डिफ्रेंशिएट करने के लिए। तो दो रिपोर्ट का यूज किया गया है, national family health survey report 1 और रिपोर्ट 2। पहले की जो रिपोर्ट है वो है 2015-16 और दूसरी जो रिपोर्ट है इट इज ऑफ 2019-20। खैर अगेन ये रेलिवेंट नहीं है, मगर हम मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट के थ्रू ये कंपैरिजन किया गया है। तो as per the latest annual report of national health authority 2019, जो उसका स्टेटस है वो कुछ इस तरीके से है कि 32 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने इस स्कीम को अभी तक इंप्लीमेंट कर दिया है। 13.48 करोड़ ई कार्ड्स अभी तक इशू करे जा चुके हैं। इतने हॉस्पिटल्स इसके अंडर आते हैं। ट्रीटमेंट इतने रुपए का 7,490 करोड़ का अभी तक प्रोवाइड कर चुके हैं। इसी के साथ 1.5 करोड़ यूजर्स अभी तक इस स्कीम की इस स्कीम की वेब, वेबसाइट पे रजिस्टर हो चुके हैं।
अगर हम यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन देखने की कोशिश करें कि इसका यूटिलाइजेशन कैसे हुआ है, किन प्रोसीजर्स के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ हुआ है, किन प्रोसीजर्स के लिए कम यूज़ हुआ है, तो यहाँ पे देखने को मिलेगा कि सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा जनरल सर्जरी के लिए। इसके बाद में ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी और आर्थ्री में ऑर्थोपेडिक्स, ये तीन अगर आप याद रख पाओ तो ये तीन इंपॉर्टेंट है कि कौन सी डिजीज के लिए इसको यूज़ किया गया है। इसी के बाद में अगर हम यहाँ पे शेयर ऑफ क्लेम देखें बाय क्लिनिकल स्पेशलिटी, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर यहाँ पे जनरल मेडिसिन का अगर आपको मैं दिखाना चाहूँ तो वो आप देख सकते हो कि किस तरीके से जो जनरल मेडिसिन का क्लेम है वो भी यहाँ पे बढ़ा है। मतलब कि यहाँ पे आप सीधे तौर पे देख सकते हो कि जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर हमने इसके पहले लेक्चर में पढ़ा था वो किस तरीके से हमारी गवर्नमेंट कम करने की कोशिश कर रही है। और यहाँ पे सारी जनरल मेडिसिन के प्रोसीजर में जो डायलिसिस है ये इसका थर्टी परसेंट अपने आप में लेके चलता है। तो चलिए हम चलते हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन पे और जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे पॉपुलेशन और हाउस होल्ड का ट्रेंड रहा। यहाँ पे बात करेंगे वेस्ट बंगाल और कंपेयर करेंगे इसके एडजॉइनिंग स्टेट बिहार, सिक्किम और असम के साथ में। जैसा मैंने बताया था national family health survey four, national family health survey five से कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम देखें female population age six years and above जिन्होंने स्कूल अटेंड किया है, तो यहाँ पे आप साफ देख पा रहे हो कि यहाँ पे इसका परसेंटेज 74 से 77 हुआ है और ये वेस्ट बंगाल का दिखा रहा है आपको। अगर आपको मैं और अच्छे से दिखाना चाहूँ, ये 74 दिख रहा है और ये 77 दिख रहा है। अब अगर आप देखोगे इसके एडजॉइनिंग स्टेट में तो आपको दिखेगा 71 से 74 परसेंट हो गया है। Again better improvement than West Bengal. इसी के साथ अगर सेक्स रेशियो की बात करें आउट ऑफ टोटल पॉपुलेशन मतलब कितनी फीमेल पर थाउजेंड मेल्स का यहाँ पे हमको एडवांसमेंट देखने को मिला, तो 1011 वेस्ट बंगाल में था 2015 के टाइम पे, जो कि 1049 हो गया। मगर ये देखो कि जो बाकी के नेबरिंग स्टेट्स हैं वहां पे पहले भी वेस्ट बंगाल से कम था, डेट इज 999, मगर हुआ तो अभी भी वेस्ट बंगाल से एब्सोल्यूट नंबर्स में कम 1031, मगर ये सोचो कि कितना ज्यादा ये लोग बढ़ गए, राइट। ये 1000 से भी कम थे जो अब 1031 हो गए, मगर वेस्ट बंगाल अभी भी कितना कम बढ़ा, इसको आप इस तरीके से परसीव कर सकते हो। इसके साथ अगर लास्ट फाइव ईयर्स की बात करें और सेक्स रेशियो देखें बर्थ का फॉर चिल्ड्रन बॉर्न, तो यहाँ पे 960 से 973 है वेस्ट बंगाल का, मगर एडजॉइनिंग स्टेट्स का अगेन अगर मैं आपको 891 और 947 बोलूं तो ऑलमोस्ट आपको 80 का डिफरेंस दिख रहा होगा, ठीक है। और यहाँ पे कितने का डिफरेंस दिख रहा है, सिर्फ 13 नंबर्स का। समझ पा रहे हो आप बात को? तो ये एक बहुत मेजर डिफरेंस है। इसके बाद फिर यहाँ पे बहुत सारे ऐसे पैरामीटर्स हैं, हम लोग सारे तो डिस्कस नहीं करेंगे, मगर यहाँ पे आपको हर चीज़ में दिखाने की कोशिश की गई है जितने भी पैरामीटर्स हैं जहाँ पे वेस्ट बंगाल ने बहुत पुअर परफॉर्म करा है क्योंकि उन्होंने इस स्कीम को इंप्लीमेंट नहीं करा अपने यहाँ, वहीं जिसने इस स्कीम को इंप्लीमेंट करा वहां पे बहुत सारे बेनिफिट्स देखने को मिले। फिर अगर हम 15 से 49 इयर्स के एडल्ट्स की बात करें इस स्कीम के अंदर, तो वेस्ट बंगाल और अगेन नेबरिंग कंट्रीज को हम कंपेयर करेंगे। तो देखो, ऐसे हाउस होल्ड्स जो किसी ना किसी हेल्थ इंश्योरेंस या फाइनेंसिंग स्कीम से कवर्ड है, इसमें वेस्ट बंगाल का प्रपोर्शन गिर गया, 33 से 29 पे आ गए, मतलब 12% का यहाँ पे रिडक्शन देखने को मिला। वहीं जो नेबरिंग स्टेट्स हैं जिन्होंने इसका लाभ उठाया वो 89% के इंक्रीज देखने को मिला, मतलब सिर्फ 18% की पॉपुलेशन पहले हेल्थ इंश्योरेंस में कवर हुआ करती थी, तो अब 33% पे आ गए वो, मतलब वेस्ट बंगाल को पूरी तरीके से सरपास कर, कर दिया एब्सोल्यूट नंबर्स में भी। इनफैक्ट अगर हम वुमेन की बात करें विद 10 और मोर ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि वेस्ट बंगाल में ये 24% बढ़ा और नेबरिंग स्टेट्स में ये सिर्फ 20% बढ़ा। हालांकि ये रिमार्केबल प्रोग्रेस नहीं है, मगर उसके बाद भी बहुत कम से एक रिमार्केबल प्रोग्रेस यहाँ पे इन्होंने दिखाई नियर अबाउट वेस्ट बंगाल के पास आने की, जो कि एक डेवलप्ड स्टेट में आता है, right. Developed state I mean जो एक डेवलप इमर्जिंग स्टेट में आता है, I should say, उससे कंपैरेटिव यहाँ पे देखा जा सकता है। इसी के साथ साथ man with 10 year और मोर ऑफ स्कूलिंग, इसमें अगर हम देखें कि कितने लोग बड़े हैं तो वेस्ट बंगाल में सिर्फ 3% है, बाकी नेबरिंग स्टेट में 10% है। इसके बाद अगर हम अगले ग्राफ पे चर्चा करें इन्फेंट और चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट पे, तो यहाँ पे आप बिल्कुल ध्यान से देख पाओगे तो वेस्ट बंगाल और एडजॉइनिंग स्टेट में रिमार्केबल डिफरेंस देखने को मिलेगा। वेस्ट बंगाल में 30%, नेबरिंग स्टेट में 31%, अगेन ज्यादा हो गया, राइट। ये नियोनाटाल मॉर्टेलिटी रेट था। अगर इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट की बात करें, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पता होगा कि वेस्ट बंगाल या फिर वो हम पैन इंडिया की बात करें तो वहां पे हमारा परफॉर्मेंस तो बढ़ ही रहा है, मगर यहाँ पे बात यह कि कितना बढ़ रहा है, तो यहाँ पे सिर्फ 20% का रिडक्शन देखने को मिला, नेबरिंग स्टेट में 28% का। अंडर 5 की बात करें तो यहाँ पे भी वेस्ट बंगाल में सिर्फ 20% का रिडक्शन आया और नेबरिंग स्टेट में 27% का। तो अभी तक आप ये तो समझ चुके हो कि जिस स्टेट ने इसको इंप्लीमेंट करा स्कीम को, वो उसने कितना अच्छा परफॉर्म करा और जिस स्टेट ने नहीं करा वो कितना डाउनवर्ड ट्रेंड की ओर जाते जा रहा है। फिर अगर हम फैमिली प्लानिंग मेथड्स की बात करें ऑफ करंटली मैरिड वुमेन जिनकी एज 15 से 49 ईयर्स है, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे कि जैसे देखो फीमेल स्टरलाइजेशन कितने परसेंट हुआ, ये वेस्ट बंगाल में कांस्टेंट रहा 5 साल में, मतलब कोई इसमें इन्होंने एडवांसमेंट नहीं किया। वहीं अगर हम नेबरिंग स्टेट्स की बात करें तो 22% का एडवांसमेंट लेके आए, 16 से 19%, रिमार्केबल अचीवमेंट, राइट। पिल्स में, कॉन्डम्स में, मेल स्टरलाइजेशन में अगर हम बात करें तो यहाँ पे सब जगह हमको देखने को मिलेगा कि नेबरिंग स्टेट्स ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, जैसे यहाँ पे 0 और यहाँ पे 1 से 1। तो दोस्तों इस चैप्टर में ऐसे बहुत से ग्राफ को रिप्रेजेंट किया गया है। अगर मैं आपको सारे ग्राफ्स बताऊंगा तो it will be wastage of your time. हमने यहाँ पे एक बेसिक चीज ये देखी पूरे चैप्टर में कि इस हेल्थ केयर स्कीम के क्या पॉजिटिव आउटकम्स थे। ये एम्बिशियस प्रोग्राम जब गवर्नमेंट ने 2018 में लॉन्च किया तो ये किस वल्नरेबल सेक्शन के लिए लॉन्च किया, उसके क्या इफेक्ट्स आ रहे हैं और कैसे आज ये हमको वी शेप्ड रिकवरी में हेल्प कर रहा है, और साथ ही साथ कैसे इसके हेल्थ इंडिकेटर्स हमने मेजर किए। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की हमने बात करी जो 2015-16 में आया था। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 2019-20 से इसको हमने कंपेयर किया, डिफरेंस इन डिफरेंस मेथड इसको बोला जाता है, और इसी तर्ज पे हमने इस पूरे चैप्टर को कवर किया। That's it for this lecture. I hope you like this. अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो कमेंट में जरूर बताइएगा। कोई भी डाउट हो इस टॉपिक से related, feel free to ask in the comment. In the end, keep shining, have a good day, thank you for hearing us. Also, if you want to download the PDF of this lecture, you can do this by visiting our Telegram channel. Thank you.